Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं तेलंगाना स्पेशल आम के अचार की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं Aam Ka Achar. तो आम का अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आम ले लिया है। ये सख्त वाला आम, आम है, हार्ड वाला। ये घर में कटता भी नहीं है, रैतू मार्केट से मैंने कटवा के मंगाया है। तो इसमें से इस तरह से कैरियाँ अगर हो तो निकाल कर फेंक दें। इस तरह से साफ वाली कैरी रखनी चाहिए। तो एक किलो मैं आम ले रही हूँ, इसी के हिसाब से मैं ये राई है पचास ग्राम मैं राई का पाउडर लूँगी और पचास ग्राम ही ज़ीरे का पाउडर, वन टीस्पून मैं इसमें मेथी का पाउडर डालूंगी और सौ ग्राम मैं लहसुन लूँगी। इसमें से थोड़ा सा मैं निकाल लूँगी पीसने से पहले, क्योंकि साबित भी अचार में डालना है। तो ये भून लिया है मैंने, इन्हें ड्राई रोस्ट कर लिया है अच्छे से। अब ये ठंडे हो गए हैं, पीस के लाती हूँ मैं इन सब मसालों को। पहले पीस है, तोल के हिसाब से ये आम करीबन एक किलो से थोड़े से ज़्यादा है। एक किलो का हिसाब मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी आसानी के लिए। आपको जितना भी अचार बनाना है उसके रेशो से आप इंटू कर लें। अब मैं इसमें नमक ऐड करूंगी। जो मैंने लहसुन बताया था वो लहसुन मैंने पीस लिया है, बिना पानी के लहसुन पीसना है। अब मैं इसमें नमक ऐड करूंगी। जो राई, जीरा और मेथी का पाउडर मैंने बताया था वो मैंने पीस लिया है, ये ऐड कर दूंगी। अब मैं इसमें नमक ऐड करूंगी। नमक सौ ग्राम है, ठीक है।
अब मैं इसमें सौ ग्राम मिर्ची ऐड कर रही हूँ, रेड चिल्ली पाउडर। ये मेरी घर की पिसी हुई मिर्ची है, मैंने डंडी तोड़कर सुखा के इसे पिसा लिया है। तो अगर घर की मिर्ची यूज़ करेंगे तो ख़राब नहीं होगा कलर साल भर तक भी।
अब मैं इन सब चीज़ों को पहले मिक्स कर दूंगी। वैसे तो हाथ से मिलाना चाहिए। इसमें थोड़े मैं साबित लहसुन भी ऐड कर रही हूँ। इसमें ज़रा सा भी पानी नहीं होना चाहिए। कोई भी अचार आप बनाएं तो ज़रा सा भी पानी नहीं होना चाहिए। अगर आपने कैरियों को धो लिया तो उसे पहले कपड़े से अच्छे से पोंछ दे। इतनी हार्ड वाली कैरी लेना ज़रूरी है, वरना अचार ख़राब हो जाएगा। तो जब मैं ये मसाले भून रही थी तभी मैंने इसका बघार रेडी कर दिया। तो ये करीबन तीन सौ ग्राम ऑयल है। एक किलो कैरी के लिए तीन सौ ग्राम अचार तेल काफ़ी रहेगा। मैं यहाँ पे सनफ्लावर ऑयल ही ले रही हूँ, लेकिन आप चाहें तो दूसरा ऑयल ले सकते हैं। इसमें मैंने एक टेबल स्पून ज़ीरा, हाफ टेबल स्पून राई और एक टीस्पून मेथी डाल दिया है। ये इसमें ऐड कर दूंगी मैं।
तो बघार का तेल हम इसमें ऐड कर रहे हैं। ये तेल बिल्कुल ठंडा है, रूम टेम्परेचर पर आ गया है। हमें इसे गर्म करके बघार करके बिल्कुल ठंडा करके अचार में ऐड करना है।
अब हम इसे मिला के अब हमने इसे मिला दिया है। इसे हम अब कपड़ा ढक कर रखेंगे, ढक्कन नहीं ढांकना है। इसे हम कपड़ा ढक कर रख देंगे और एक बार दूसरे दिन भी हमें इसे इस तरीके से चम्मच से हिला लेना है। उसके बाद में हम इसे कांच की बॉटल में प्रिजर्व करके रखेंगे तो ये एक साल तक भी ख़राब नहीं होगा। इसे खोल कर देख, कल मैं इसे फिर से खोल कर देखूंगी, अगर तेल ज़्यादा नहीं लगा तो ही ऐड करूंगी, वरना ऐड नहीं करूंगी। वैसे कल तक ये तेल ऊपर आ जाएगा। अब मैं इसे कपड़े से ढक के रख दूंगी।
तो आज अचार बना के मेरे दूसरा दिन हो गया है। देख सकते हैं आप, काफ़ी तेल आ गया है। अब मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे मेजरमेंट्स दे दूंगी। तो ये अचार अब बनकर तैयार है। इसे दो से तीन दिन के बाद में आप खाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तब तक इसके सारे फ्लेवर्स इसमें मिल जाएंगे। आम की जो कैरी है उसका खट्टापन भी अचार में आ जाएगा। इसका कलर और टेस्ट बिल्कुल बाज़ार के अचार से भी अच्छा हुआ है और ये अचार एक साल तक ख़राब नहीं होगा इंशाअल्लाह, अगर आप इसे एहतियात से इस्तेमाल करेंगे। और पानी का कांटेक्ट इससे बिल्कुल नहीं होना चाहिए और अचार के ऊपर हमेशा तेल इस तरह से आना चाहिए। अभी मैंने भरनी में नहीं रखा, जैसे ही मैं इसे बॉटल में रखूंगी तो इसके ऊपर ऑयल आ जाएगा। अगर फिर भी अगर कम पड़े तो थोड़ा सा तेल गरम करके बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे आने के बाद में आप वो तेल डाल दें तो इसके ऊपर अगर तेल रहेगा तो ये अचार इंशाल्लाह ख़राब नहीं होगा। अब मैं अब मैं इस अचार को इस तरह की कांच के बर्तन में रखूंगी। हमेशा अचार को कांच के बर्तन में रखना चाहिए, वरना प्लास्टिक में या दूसरे बर्तन में नहीं रखना चाहिए। तो अब मैं इसमें डाल दूंगी इसको, अचार को पहले। और जो आप इसमें चम्मच इस्तेमाल करें वो चम्मच भी बिल्कुल पानी लगा हुआ ना हो, सूखा चम्मच इस्तेमाल करें और इस पर हाथ मत ना लगाएं और एहतियात से इस्तेमाल करेंगे तो बहुत बहुत दिन तक अच्छा रहेगा। देख सकते हैं आप अचार का कलर। ये वही अचार है जो गांव में, तेलंगाना के गांव में बनता है। इसे मैं स्टोर करके रख दूंगी अब।
तो ट्रेडिशनल Aam Ka Achar बनकर पस तैयार है। अगर आपको मेरा ये आम के अचार की रेसिपी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें Pure Cooking चैनल को। और मैं आपको दूसरी वीडियो में मिलती हूँ।